अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की वीडियो में मैं आपके साथ आटा गूंदे बगैर नरम व मुलायम और फूली हुई रोटी बनाने की रेसिपी शेयर करूंगी। मैं इसी तरीके से सालों से रोटी बना रही हूँ। मैं इसको टिपिकली आटे को नहीं गूंदती, जस्ट इसमें कुछ चीज़ें ऐड करती हूँ जिसकी वजह से आटा बहुत ही नरम व मुलायम रहता है, उसके ऊपर पिपड़ी नहीं जमती और रोटियाँ भी इस तरह से गुब्बारे की तरह फूली हुई बनती हैं। आप देख सकते हैं कि किस तरह से ये रोटी फूली हुई बन रही है। इसी तरह से आपकी रोटियाँ भी फूलेंगी। आपने वीडियो को लास्ट तक देखना है, बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, ना ही बहुत ज़्यादा आपको इसमें एक्सपर्ट होने की ज़रूरत है। जस्ट आपने इस तरीके को फॉलो करना है तो आपकी रोटियां भी इसी तरह से बनेंगी। ये मैं आपको दिखाती हूँ कि ये रोटियां, ये सिर्फ एक रोटी ही नहीं, तमाम रोटियां इतनी ही नरम बनेंगी। और ये आप देख सकते हैं इसकी परतें भी अलग हैं। आटे को हमने बहुत ज़्यादा गूंदना नहीं है, बहुत ज़्यादा क्या बल्कि गूंदना ही नहीं है, और ये परतें इस तरह से अलग होंगी। ये देखिए, ये दूसरी रोटी भी मैं आपको दिखाती हूँ। अब आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि रोटी कितनी सॉफ्ट है। मैंने यहाँ पे नीचे एक टावल रखा है और इसके ऊपर हम वो बर्तन रखेंगे जिसमें हमने आटा गूंदना है। अगर आपके पास कोई परात है वो यूज़ करते हैं तो वो कर लें, वरना इस तरह का पॉट भी चलता है। अब हम छाननी यूज़ करेंगे। इसका मतलब आटे को छान के इसका इसका बुरादा निकालना नहीं है, बल्कि इससे आटे को साफ़ किया जाता है। अगर इसमें कोई गुठलियाँ वगैरह हैं जो बाद में आटे की डो बनाने में प्रॉब्लम करती हैं तो वो हम इसी स्टेज पे निकाल देते हैं। या अगर कभी आटे में कोई कीड़ा वगैरह लग रहा हो तो वो भी इसी से हमें आइडिया होता है कि आटा जो है इसमें कोई प्रॉब्लम है। इस तरह आटा चेक भी हो जाता है। अब ये नीचे साफ़ सुथरा रिफाइंड आटा हमारे पास मौजूद है। इससे मैंने छान नहीं निकाला है। अगर आपके आटे से छान निकलता हो तो वो आपने दोबारा इसके अंदर ही ऐड कर लेना है साफ़ करने के बाद। अब इसमें मैंने quarter tablespoon salt add किया है। नमक जो भी आप खाने के लिए यूज़ करते हैं, नमक से रोटी बहुत ही सॉफ्ट बनती है। और गर्मी के मौसम में कई दफ़ा आटा बहुत ही पतला हो जाता है, तो अगर आपने नमक डाला होगा तो आटा ज़्यादा पतला नहीं होगा। अब आपने इसको जस्ट गीला करना है इस तरह से। थोड़े थोड़े जगह पे पानी डालते जाएं और इस तरह से इसको बनाते जाएं। बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं करना और बहुत ज़्यादा इसको सख्त भी नहीं करना है, बस थोड़ा थोड़ा सा पानी ऐड करना है। मैं बहुत ज़्यादा नहीं गूंद रही हूँ। ये देखिए, इसी तरह से इस सारे आटे को हम थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए गीला कर लेंगे। एक और इंग्रेडिएंट भी हम इसमें ऐड करेंगे, लेकिन वो अभी ऐड नहीं करना है। ये भी गीला हो गया। अब इस सारे को इकट्ठा करके हमने एक जगह पे रख देना है। ये देखिए, और साइडों से इस बर्तन को हम साफ़ कर लेंगे हल्का हल्का पानी लगा के। ये देखिए, अपने हाथों को साफ़ कर लेते हैं, आटा बिल्कुल ज़ाया ना हो, बर्तन भी साफ़ हो जाए और आपके हाथ भी साफ़ हो जाए इस तरह हल्का हल्का प्रेस करने से। मैंने कोई मुट्ठियाँ मार मार के इसको नहीं गूंदा है, जस्ट इसको एक साइड पे कर दिया है। ये देखिए, अब आपने कोई भी बर्तन लेके इसका कवर हो या फिर बड़ी प्लेट हो, उसके साथ इसको कवर करके पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देना है। पंद्रह मिनट के बाद आपका आटा बिल्कुल इस तरह से होगा जिस तरह से ये आपने बहुत ज़्यादा ज़ोर ज़ोर से गूंदा हो। इसमें ये लेस आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा आ गई है। लचक से ही रोटी अच्छी बनती है, जितनी ज़्यादा लेस और लचक होगी उतनी ही अच्छी आपकी रोटी बनेगी। और ये आप डो भी देख सकते हैं कितनी ज़्यादा, ना ज़्यादा नरम है और ना ही ज़्यादा सख्त है। ये बिल्कुल मीडियम साइज़ की डो है। ये देखिए, अब मैंने ना इसको गीला करने के बाद इसमें मुठ्ठियाँ मारी हैं और ना अब जस्ट इसको इकट्ठा कर दिया है एक जगह पे। इसमें कोई लम्स नहीं है। ये देखिए, बस आपने ये ख्याल रखना है कि अब आपने कुकिंग ऑयल या घी जो भी आप यूज़ करते हैं, एक से डेढ़ चम्मच उसके ऊपर इस तरह से लगा के इसको इसके ऊपर कोटिंग कर देनी है। इस तरह इसके ऊपर एक हार्ड सी जो सतह जम जाती है या ऊपर से काला हो जाता है, वो नहीं होगा। अब जिस भी बर्तन में आपने इसको निकालना है, उसको पहले हल्का सा गीला कर लें ताकि ये नीचे ना आटा चिपके। और अब फिर हमने इसके ऊपर जो कोटिंग कर दी है, उसकी वजह से ये देर तक नरम रहेगा और इसकी लाइफ भी, शेल्फ़ लाइफ भी बढ़ जाती है, ये जल्दी ख़राब भी नहीं होगा इस ऑयल की वजह से। ये देखिए, डो कितनी सॉफ्ट है। इसी तरह ये सारा आटा रेडी है रोटी बनाने के लिए, लेकिन इसको रेस्ट पे रखना बहुत ज़रूरी है। इसको फ्रिज में रख के ठंडा करें, उसके बाद इससे रोटी बनाएं। आटा इस तरह से तैयार करने के फ़ौरन बाद अगर आप रोटी बनाएंगे तो रोटी लटक जाती है, अच्छी नहीं बनती। जब भी आपने रोटी बनानी हो, आटा पहले से गूंद के रखें और जब तवा अच्छी तरह से गर्म हो जाए उसके बाद इसके ऊपर रोटी डालें। और जब आप पहली दफ़ा रोटी ऊपर डालेंगे तो उसको फ़ौरन ही कोशिश करें कि जल्दी से पलट दें। जैसे ही उसका हल्का सा कलर चेंज हो तो उसको पलट दें। अगर आप जल्दी से रोटी को पलटेंगे तो फिर वो फूलेगी ज़्यादा। अगर आप काफ़ी देर उसको हार्ड होने देंगे और फिर पलटेंगे तो वो फिर ज़्यादा फूलेगी नहीं और सख्त सख्त ही रहेगी। यानी पहली दफ़ा आपने फ़ौरन उसको पलटना है, उसके बाद दूसरी साइड से पका के, तो अगर आपके पास चिमटा है तो उसके साथ इस तरह से सेक लें रोटी को। अदरवाइज़ मैं एक डिवाइस यूज़ करती हूँ सेकने के लिए, वो भी इजीली अवेलेबल होती है हर जगह पे, उसको सेकना ही हम बोलते हैं। उसके साथ भी रोटी बहुत ही अच्छी सिकती है। लेकिन ये चिमटा तो आमतौर पर हर घर में मौजूद होता है, इसी तरह से इसको सेकते जाएं। और ये देखिए कितनी अच्छी खूबसूरत रोटियां बन रही हैं। हमेशा मीडियम साइज़ की रोटी बनाएं, बहुत बड़ी बनाने की कोशिश करते हैं तो भी रोटी लटक जाती है। मीडियम साइज़ की रोटी होगी तो ये अच्छी और फूली हुई बनेगी। और जब आप इसको बेलें तो किनारों से इसको ज़्यादा बेलने की कोशिश करें, दरमियान से अगर थोड़ी सी मोटी भी रह जाएगी तो कोई इशू नहीं है, वो फूल जाएगी। साइडों से इसको कोशिश करें कि जो बेलन है वो साइडों पे चलाएं। साइडों पे चलाने से किनारे पतले होंगे और दरमियान से वो देखने में भी खूबसूरत लगेगी और फूलने के बाद उसकी लेयर्स खुद ब खुद अलग होती जाएंगी। अब इसी तरह से ये मैं रोटी बना रही हूँ।
मैंने इस टाइम पे पूरे घर के लिए रोटियां बनाई थी और ये वाली डिवाइस मैं यूज़ करती हूँ। ये आमतौर पर काफ़ी ज़्यादा घरों में तो होता होगा, लेकिन अगर नहीं है तो आप इसको बाज़ार से इजीली परचेज़ कर सकते हैं। ये देखिए, इस तरह से ये पूरे की पूरी रोटी आपकी इसके ऊपर आ जाती है और बहुत अच्छी फूल भी जाती है। अगर आप डायरेक्ट आग के ऊपर रोटी नहीं सेकना चाहते तो आप रोटी वाले रुमाल के साथ तवे के ऊपर ही इसको सेक सकते हैं। ये देखिए कितनी फूली हुई है माशाल्लाह से। साइज़ आप अपनी मर्ज़ी से बना सकते हैं। और अब आप देखिए, आप इसके ऊपर अगर आप घी लगा लेंगे तो देसी घी आमतौर पर लगाया जाता है तो उससे और भी रोटी सॉफ्ट हो जाती है, लेकिन अगर नहीं भी लगाते तो देख सकते हैं आपके कितनी नरम मुलायम है ये रोटी। ये देखिए कि मैंने सारे आटे से रोटियां बनाई थी और एक तो बन भी अच्छी गई थी, बहुत ही खूबसूरत और काफ़ी ज़्यादा बन गई थी। और मैं ये सारी आपको दिखा रही हूँ कि कोई एक रोटी फूली हुई नहीं है, ये सब की सब रोटियाँ इसी तरह से फूल फूल के उतर रही हैं। ये देखें, यकीनन आज की वीडियो में आपके लिए यूज़फुल टिप्स होंगी, इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आटे को इसी तरह से करने के बाद फिर रोटी बनाएं, फ्रिज में रख के रेस्ट दें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।